छैईलो एब्रीवन वेल्कम टू ओपन पाद एज्यूकेशन सेकेंड पाउट में अब हम देखने जा रहे हैं कि हम अपने जो बैकुलर सर्वर है उसको कैसे अब करेंगे तो हम देखते हैं जो हमारा जो बैकला सर्वर जो हमने इंस्टॉल किया है उस पर हम में में दिरेक्टरी में जाएंगे cd बैकॉर "- जाएंगे", फोल्डर में जाएंगे यहां पर करेंगे तो हमें फिर्ट पर यहां पर हम देख पा रहे हैं वहाल की चैनल को फाइञा है से जिए जो भैकुलार डिप य डाइर डॉट डॉट कओं इस डिंदर हम अपने डिरेक्टर को अधिकर करें गे हम storage configure करने के लिए हम storage की information भी यहाँ पर डालेंगे इस file के अंदर clients की information डालेंगे हम job schedule करेंगे और इस तरह से हम different different tasks देखेंगे then आती है यहाँ पर bacula sd.config file दिख रही आपको इसके अंदर हम mainly अपना storage configure करेंगे जिस पर हम backup करना चाहरे हैं जो भी हमारी jobs जितने भी हम backup करेंगे वो यहाँ पर storage हम configure करेंगे वहाँ पर store होगे then bacula console.com file है इस file के अंदर हम अपना director configure करेंगे यह command line utility है जिसके तुरू हम backup कर सकते हैं और restore कर सकते हैं तो हम पहले अपना main configuration file देखते हैं जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो पहली entry है वो director की है तो यहाँ पर हम director define करेंगे हम कोई भी नाम ले सकते हैं आप कोई भी नाम ले सकते हैं यहाँ पर हम kbit ले रहे हैं देन हम उसका password set करेंगे यहाँ पर हम password ले रहे हैं हम new password set करते हैं यहाँ पर देन आप नीचे scroll करेंगे आप catalog entry को search कीजे और catalog entry पर जाहिए अब यह catalog entry है जहाँ पर हमारा database की information mention की हुई है तो यहाँ पर हम database की information mention करेंगे catalog my catalog name mention किया हुआ है database db name macula है db user macula है और उसका password हम reddit देंगे क्योंकि हमने पहले वहाँ पर reddit mention किया हुआ reddit हमने password set किया हुए bacula user के लिए mysql के अंदर तो reddit हमने set कर दिया password अब हम नीचे आएंगे एक ही tray monitor tool है जिसके अंदर हम monitor कर सकते हैं अपने bacula director को then storage को clients को हम monitor कर सकते हैं तो इसका भी हम password set कर देते हैं reddit set कर रहा हूं है password इसको close करेंगे बहार आएंगे then हम अपने storage वाली configuration file में चलते हैं यहां पर आते हैं हम तो यहां पर हमें हम देख पा रहे हैं कि जो हमारा the storage है उसका नाम यहां पर bacula sd के नाम से mention है then यहां पर हम director mention करेंगे के वी डालते हैं हम यहां पर क्यूंकि हमने ओर्रड़ी वहां पर configure किया हुआ है के नाम से यहां पर हम password storage का password set करेंगे storage का password हमने डाल दिया then हम tray monitor का password डालते हैं redhead हमने already mention किया था अपनी main configuration file में तो यहां पर भी redhead डालते हैं then नीचे आएंगे तो आप यहां पर देख पा रहे हैं device एक करके यहां पर mention किया हुआ है उसका नाम file storage है और इसमें mention किया हुए temp archive device यहां पर हमारी जितने भी हम जो भी backup करेंगे वह यहां पर store होगा time में तो इसको हम change करते हैं और यहां पर हम backup नाम से एक entry करते हैं एक हम folder बना एक directory बनाएंगे backup अपने इस बैकला server पर और उस पर हमारी सारी जितने भी backup jobs है वहां पर store होंगे जो media type है वह file है क्योंकि हम file पर file यूज कर रहे हैं इस बैक अप store करने के लिए तो हम यहां पर file यूज करेंगे उसका नाम हमने file storage already mentioned है यहां पर नीचे आते हैं अब यहां पर messages के लिए दे रहा है तो यहां पर भी हम अपना जो डारेक्टर है उसको के वी आइटी कर देते हैं कि यह चेंज हो गया सेव करके भारा जाएगे अब हम service start करते हैं storage के लिए पैकुला sd start ओके तो हमारी service start हो गई है अब हम में configuration file में दुबारा आएंगे अब यहां पर हम अपना storage जो हमने खंभ किया था उसको मेंचन करेंगे यहां पर पासवर्ड लेंगे हमने वहां पर storage password डाला था तो यहां पर हम storage password डालेंगे अ दैन एड्रस मेंचन करेंगे हम बेक्ला सर्वर पर ही हमनेanız storage भी और तो हम यहीं इसी का आईपी डालेंगे हमने 150 डाल दिया है muruma device file storage media type file है क्योंकि हम file type media ले रहे है तो हमने file type media type हमने file ली लिया है आप जैसे tape drive ले रहे हैं या बाकी घ्रे ले रहे हैं तो आप उसके according यहापे media type mention करेंगे तो currently हम file ले रहे हैं तो हमने file डाल ले यहापे सेव करके बाहर आजीए और ठीक है यह सब हो गया बाहर आजीए सेव करके एक बस सर्विस स्टार्ट करके देखते हम इसकी ओके ही है हमें एरर दे रहा है करें यह एरर इसलिए रहा है कि हमने यहाँ पर क्लाइंट की डिफॉल्ट एंट्री है यहां पर इसके अंदर जो पास्वर्ड है वह सबसे पहले हम अपनी क्लाइंट मशीन पर जलते हैं में मशीन पर लॉग इन करते हैं क्लाइंट मशीन पर लॉग इन करने के भाग कि मैं फॉन थोड़ा बड़ा कर देता हूं कि इसका भी फॉंट बढ़ा गर देते हैं तो क्लाइंट मशीन पे मैंने अलरड़ी एक पैकेज इंस्टॉल किया हुआ बैकुला क्लाइंट से लेटेट क्योंकि हमने इस मशीन पे बैक अप लेना है इस मशीन का तो हमने बैकुला क्लाइंट पैकेज डाला हो रहा है तो हम इसकी कॉन्फिजिशन फाइल में जाएंगे कि यह हमारी कॉन्फिजिशन फाइल है क्लाइंट के लिए बैकुलाफडी.com इसको उपन करेंगे इसको उपन करनेके बाद हम यहां पे आएंगे मैंने अलरी एंट्री की हुई है के वीए टी डारिक्टर के नाम से यहां पे हम पासवर्ड डालेंगे क्लाइंट मशीन के लिए जो जो क्लाइंट मशीन का पासवर्ड है वो डालेंगे हम और देन डारेक्टर की एंट्री करेंगे हम यहां पर जो जो के लिए उसके एंट्रिफry हमने डाल त्हीं डाल देंगे हमने इस क्लाइंट शीचीन के लिए एक नेमठी चूज किया है क्लाइंट हाइफन एफटी करके दो हम्ने वह डाल दिया है और के लिए भी आप यहाँ पे के वी ऐटी डाल देंगे Kvaitक, हमने डाल दिया इसको सेव करते हैं जो हमने यहां पे क्लाइंट का पासवर्ड लिया है वो क्लाइंट लिया है तो हमें ये एंटरी अपनी में खॉ enfin Connection फाइल में भी करनी पड़ेगी तो हम अपनी मेंन कॉअधिशन फाइल में आते हैं तो यहां पर हम क्लाइंट का नाम डालेंगे देन उसका आईपी अड्रस डालेंगे देन पास्वर्ड की एंट्री करेंगे हमने वहां पर क्लाइंट डाला था तो यहां पर भी हमें क्लाइंट डालना पड़ेगा ताकि डारेक्टर वहां क्लाइंट मशिन ग्犯हां उसके के लिए एंट्री कर देते हैं तो इसको कॉप्य पासवर्डिट है वह कौन्ट ऑपैस्वर्ड है तो यहां करने के बाद हमें कुछ जो डेपॉल्ट जॉब्स यहां पर मेंचिन की हुई है उसके अंदर थोड़े चेंजिस करने पड़ेंगे जैसे यह है बैकुला एफडी के नाम से क्लाइंट यह एक्जिस नहीं करता है तो यहां पर इसको चेंज करके हम क्लाइंट वाली एंटर डाल देते हैं नहीं तो हम हमारी जो सर्वीस वो स्टार्ट नहीं हो पाएगी यहां पर भी चेंज कर दीजे करेंगे तो यह हो गई है सेव करके भाहर आजिए सर्वीस स्टार्ट करेंगे सर्वीस हमारी स्टार्ट हो गई है तो यह सब करने के बाद हम मैं आपको बताता हूं कि जो विंडो क्लाइंट है उसके लिए आपको एक पैकेज डाउनलोड करना पड़ेगा पैकेज आप पैकेज आप सोर्सफोर्स.net से आप डाउनलोड कर सकते हैं पैकेज तो मैंने एक पैकेज डाउनलोड किया है मैं आपको दिखा देता हूं यह विं-32-Bacula यह वाला पैकेज है यह पैकेज आप डाउनलोड कर लीजे और उसके बाद जब आप eXC रन करेंगे तो इस तरह से आपको शो करेंगा विंडो इस विंडो में आप नक्स करेंगे नक्स के बाद लाइसेंस एकसेप्ट करेंगे एकसेप्ट के बाद आटमे प्रेस करेंगे तो वो इंस्टॉलेशन कम्प्लीट हो जाएगी उसके बाद आपने उसके बाद आपने आप सीड्राई में जाएंगे सीड्राई में जाने के बाद प्रोग्राम फाइल में जाएंगे दैन बैकॉला में जाएंगे और यहां पर आप बैकॉला FD के नाम से एक फाइल बनी हुई है इसको उपन करेंगे आप इसको उपन करने के बाद आप एक चीज ध्यान रखिए कि यह सब चीजें आपको चेक करनी है इसका जो फाइल नेम है वो हमने वहां पर यहां पर होना चाहिए देन डारेक्टर है जो वह के वी आईटी मेंशन है यहां पर पासवर्ड वन दिया था यह भी देखना आप देखना पड़ेगा आपको और उसके बाद जो ट्रे मॉनिटर है उसके लिए हमने पासवर्ड एड़िट सेट किया था और जो भी और सेंड क्समा देखना तो उसको भी आप देखेंगे यहां पर आपको क्य वी आईटी जो स्टैंडर मैसेजिज के लिए यहां पर नाम मेंशन करना पड़ेगा कि यह भी मैंशन किया हुआ यह भी इसको सेव करके बाहरा जी तो यह सब करने के बाद हमारा जो कॉंफिगेशन है वह हमने कंफिगर कर लिया है हमने अपना स्टूरेज भी कॉंफिगर कर लिया है और उसके बाद हम कंसोल डॉट कॉंफिगर में जाएंगे बी कंसोल डॉट कॉंफिगर में जाएंगे यहाँ पर जो डिरेक्टर का नएम है वो चेंज करेंगे के वी आईटी मेंशन करेंगे एड्रस मेंशन करेंगे 150 मेंशन कर दिया पासवर्ड हम डाल देते हैं यहाँ पर न्यू पासवर्ड सेम वो डरेक्टर वाला पासवर्ड मेंशन कर देते हैं यहाँ पर इसको सेव करके बाहर आजाते हैं उसके बाद आप ट्रे मॉनिटर पर उपन करिए यहाँ पर आप देख रहे हैं जैसे हमने रेड हैट मेंशन किया हुआ है सभी फाइलों के अंदर तो यहाँ पर हम रेड हैट पासवर्ड डाल देते हैं उसके बाद क्लाइंट है जैसे हमारे दो क्लाइंट हमने कंथे किये हैं तो उसकी एंट्री भी यहाँ पर हमें करनी पड़ेगी एक क्लाइंट के नाम से था उसका जो आईपी है 151 है तो वो डालेंगे दैन उसका जो पासवर्ड अब हमने क्लाइंट डाला था तो यहाँ पर भी हमें क्लाइंट मेंशन करना पड़ेगा ताकि वो क्लाइंट मशीन को मॉनिटर कर पाए यह उन विंडो मशीन रेडी की थी तो उसकी एंटई भी कर देते हम उसका पा जो आईपी है वो हन्ट्रेट है, and पासवर्ड हे इस क्लाइंट वान ठीक है, तो स्टॉरेज की एंटई करते हम, स्टॉरेज की एंट्री करेंक हम यहाँ पर 921680.150 और इसका जो पासवर्ड वो स्टोरेज था तो हम स्टोरेज मेंशन करेंगे यहां पर और जो डारेक्टर है हमारा वो केवी आईटी के नाम से है तो यहां पर केवी आईटी डालेंगे देन 192168 एड्रस मेंशन कर दिया हमें तो यह हमारी सारी एंट्री हो गई है यहां पर इसको सेव करके बाहर आजाएए एक बार दोनों सर्विसेज दुबार चलू कर देते हैं तो इस वीडियों को अब यहीं स्रॉप करते हैं यह कि आ यहां चैना शोब दोनीक आफ़ेटी आज आगाए हो इस वीडियों को यहां अध्याज़ पाल दोनीक मेंशन कर दोना हैं तो स्टैंबार दोना साक्थ आज़ाएट हैं और थर्ड पार्ट में हम देखेंगे कि हम किस तरह के से जो जॉब्स हैं उसको create कर सकते हैं file sets देखेंगे हम कैसे file sets create करेंगे pools कैसे create करेंगे यह सब चीजें हम next video में देखेंगे so thank you for watching this video